दुनिया के सबसे बड़े इन्वेस्टर वॉरेन बफेट का कहना है, जब तक आप कोई ऐसा तरीका नहीं ढूंढ लेते जो कि आपके सोते वक्त भी आपके लिए पैसा बनाता रहे, तो मरते दम तक भी आप सिर्फ कमाते रह जाओगे। आज के टाइम में हम जो भी चीजें खरीदते हैं, उन्हीं चीजों को जब हम आज से 10-12 साल पहले खरीदते थे तो वही चीजें हमको आज के मुकाबले लगभग आधे दामों में मिल जाया करती थी। क्या आपने कभी ये नोटिस किया है कि आखिर ऐसा क्यों हुआ? चलिए मैं बताता हूं। इसको इन्फ्लेशन इफेक्ट कहते हैं। इन्फ्लेशन इफेक्ट की वजह से ही गुड्स एंड सर्विसेज के रेट इंक्रीज होते हैं और रेट इंक्रीज होने की वजह से हमारी परचेजिंग वैल्यू घट जाती है, जिससे हमारे पैसे की वैल्यू भी पहले के मुकाबले कम हो जाती है। और यही एक रीजन है कि हमारे खुद के बचपन में जिन 10 रुपयों की वैल्यू हमारे लिए कहीं ज्यादा थी, वही 10 रुपए आज हमको बहुत कम लगते हैं। अब सवाल ये आता है कि क्या किसी तरह हम इस इन्फ्लेशन इफेक्ट से बच सकते हैं? तो सिर्फ एक ही तरीका है जिससे हम इस प्रॉब्लम से बच सकते हैं, और वो है गाइस अपने पैसे को इन्वेस्ट करना। लेकिन जब भी इन्वेस्टमेंट की बात आती है तो ज़्यादातर लोग इससे पहले ही घबरा जाते हैं। उनको ये डर रहता है कि कहीं उनका पैसा डूब ना जाए, जो कि किसी भी साधारण इंसान के माइंड में आना एक नॉर्मल सी बात है। लेकिन मेजोरिटी ऑफ पीपल्स की यही प्रॉब्लम होती है कि उनको यही ठीक से क्लियर नहीं होता कि उनको अपना पैसा कहां पर और किस तरह इन्वेस्ट करना है। तो इसलिए मैं आज आपको कुछ ऐसे तरीके बताने वाला हूं जिससे आप अपना पैसा इन्वेस्ट करके एक हाई प्रॉफिट अर्न कर सकते हो। लेकिन सबसे पहले कुछ बेसिक चीजें हैं जिनके बारे में जानना हमें बहुत जरूरी है। इन्वेस्टमेंट के दो बेसिक कॉन्सेप्ट होते हैं, पहला है रिस्क और दूसरा है रिटर्न्स। रिस्क मतलब जो पैसा आप इन्वेस्ट कर रहे हैं उसके थोड़े चांसेस हैं कि आपका वो पैसा डूब भी सकता है, लेकिन ऐसा तभी होता है जब हम बिना सोचे समझे कहीं पर भी अपने पैसे को इन्वेस्ट कर देते हैं। रिटर्न्स मतलब आपकी ऊपर की कमाई जो कि आपके इन्वेस्ट किए हुए पैसों के साथ आपको मिलती है। ये रिटर्न कितनी भी हो सकती है, 10%, 20%, 50% या फिर दोगुना भी, डिपेंड करता है कि आपने अपना पैसा कहां पर इन्वेस्ट किया है। बेसिक कॉन्सेप्ट नंबर 2 है इन्वेस्टमेंट। इन्वेस्टमेंट बेसिकली तीन तरह की होती है। नंबर 1 है high risk and high return investment, number 2 है medium risk and medium return investment, और नंबर 3 पर आता है low risk and low return investment. अगर आप एक हाई रिस्क लेते हैं तो रिटर्न भी आपको डबल से 4 गुना तक मिलने के चांसेस रहते हैं, और मीडियम रिस्क पर आपको रिटर्न भी मीडियम ही मिलते हैं।
अगर आप लो रिस्क वाली इन्वेस्टमेंट करते हैं तो रिटर्न भी आपको कम ही मिलेंगे, लेकिन हाँ, रिटर्न ज़रूर मिलते हैं। चलिए अब देखते हैं कि कहां-कहां पर हम अपने पैसे को इन्वेस्ट कर सकते हैं। नंबर वन पर आता है एफडी यानी कि फिक्स्ड डिपॉजिट। तो गाइस ये 100% सेफ तरीका है अपने पैसे को इन्वेस्ट करने का, जहां पर आपका पैसा लूज होने के चांसेस ऑलमोस्ट 0% होते हैं। लेकिन ये एक low risk and low return की इन्वेस्टमेंट है, जहां पर आपको आपकी इन्वेस्टमेंट की 3 से लेकर लगभग 8% तक की रिटर्न मिल जाती है। सेकंड है गोल्ड। गोल्ड की कीमत हर दिन इंक्रीज या फिर डिक्रीज होती रहती है। अगर आप गोल्ड में अपना पैसा इन्वेस्ट करते हैं तो आने वाले टाइम में जब भी गोल्ड की कीमत इंक्रीज होती है तो आप उसको अच्छे खासे प्रॉफिट के साथ सेल कर सकते हैं और ये एक medium risk and medium return की इन्वेस्टमेंट होती है। दोस्तों अगला तरीका है रियल एस्टेट। ये इन्वेस्टमेंट भी गोल्ड की ही तरह काफ़ी हद तक सिमिलर होती है। इसमें आपको एक प्रॉपर्टी खरीदनी होती है और आने वाले टाइम में जब भी प्रॉपर्टी के रेट इंक्रीज होते हैं तो आप उसको एक अच्छे खासे प्रॉफिट के साथ सेल कर सकते हैं। लेकिन ये एक लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट है जिसमें रिटर्न और रिस्क दोनों हाई होते हैं, क्योंकि अगर आपको ऐसे वक्त पर पैसों की जरूरत पड़ जाती है जब प्रॉपर्टी के रेट बहुत डाउन चल रहे हों तो उस वक्त आपको एक भारी नुकसान भी उठाना पड़ सकता है। बट अगर आप थोड़ा पेशेंस रखते हैं तो एक वक्त पर आकर रियल एस्टेट से आप दुगना प्रॉफिट भी कमा सकते हैं। दोस्तों फोर्थ पॉइंट है स्टॉक मार्केट। इसको बहुत ही सिंपल वे में अगर मैं आपको समझाऊं तो इसमें बेसिकली हम Tata, Reliance, Mahindra and Coca Cola जैसी कंपनीज में अपना एक अमाउंट देते हैं जिसके थ्रू वो लोग अपनी कंपनीज को रन करते हैं। अगर वो कंपनी आने वाले टाइम में बेहतर परफॉर्म करती है तो उनको होने वाले प्रॉफिट में आपको भी अच्छा खासा प्रॉफिट होता है। लेकिन स्टॉक मार्केट एक high risk and high return की इन्वेस्टमेंट होती है, इसलिए इसकी पूरी नॉलेज लेने के बाद ही हमें अपना पैसा इसमें इन्वेस्ट करना चाहिए ताकि आपको किसी भी तरह का लॉस ना हो। एंड लास्ट में है म्यूचुअल फंड। म्यूचुअल फंड उन लोगों के लिए बेस्ट ऑप्शन है जिन्हें शेयर मार्केट की नॉलेज नहीं है या जो शेयर मार्केट में अपना ज़्यादा टाइम नहीं दे पाते। इसमें आप म्यूचुअल फंड कंपनी को एक अमाउंट देते हैं जिस अमाउंट को वो लोग किसी दूसरी कंपनी में लगाते हैं। अब क्योंकि वो लोग इस फील्ड के एक्सपर्ट होते हैं इसलिए वो हर तरह की रिसर्च करने के बाद ही उस पैसे को किसी कंपनी में इन्वेस्ट करते हैं, जिससे आपका रिस्क स्टॉक मार्केट के मुकाबले काफ़ी ज़्यादा कम हो जाता है। बट यहाँ भी आपको म्यूचुअल फंड में पैसा लगाने से पहले म्यूचुअल फंड कंपनीज के बारे में पूरी जानकारी लेना बहुत ज़रूरी होता है।
दोस्तों, अगर ये वीडियो आपके लिए यूजफुल हो तो इसे लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस कर दें ताकि आपको आने वाली किसी भी वीडियो की अपडेट मिस ना होने पाए। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिएगा। जय हिंद दोस्तों।